नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में हम देखने वाले हैं कि हमारे वीडियोस को जूम इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं। मतलब यहाँ पे ऑलरेडी एनिमेटेड में जूम है आपको, वो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर हमको इतने फ्रेम्स के बाद जूम इफेक्ट चाहिए तो हम अलग-अलग तरीके से खुद से मैन्युअली कैसे जूम लगा सकते हैं। अभी जो एनिमेटेड जूम में है वो तो लिमिटेड फ्रेम्स के लिए रहेगा, लेकिन हमको बीच में कहीं अपने हिसाब से इतने फ्रेम तक जूम चाहिए तो उस जगह पे हम कैसे मैन्युअली हम जूम इफेक्ट लगा सकते हैं, आज हम उसको इस video में देखने वाले हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, और यहाँ पे openshot tutorial पूरा है, वहाँ एक बाय एक सब देख कर आइए, तो आप प्रोफेशनली 100% video editing कर सकते हैं और आप इसको सीख कर ऑनलाइन जॉब भी कर सकते हैं या फिर अपने वीडियोस को एडिट भी कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। मैं हूँ वीणा। पहले मैं थोड़े से यहाँ पे वीडियोस को इंपोर्ट कर लेती हूँ। आपको जो भी वीडियोस चाहिए या फिर इमेजेस चाहिए वो सब आप यहाँ पे पहले इंपोर्ट कर लीजिए। इंपोर्टिंग मेथड्स मैंने दिखाया है पहले कैसे इंपोर्ट करते हैं करके। तो अब क्या करते हैं, हम पहले एक इमेज लेते हैं, ठीक है। तो इतने ट्रैक्स की ज़रूरत नहीं है, तो मैं एक दो ट्रैक रिमूव कर लेती हूँ। ओके, तो यहाँ पे ये देखिए एक इमेज है, पहले इसको प्ले करके देखते हैं। ये एक स्टिल इमेज है। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, पहले प्ले हेड को स्टार्टिंग पर लेकर जाते हैं। इसको एक जो रेडीमेड जूम इफेक्ट है उसको अप्लाई करके देखते हैं। स्टार्ट ऑफ द क्लिप, यहाँ पे जूम कोई भी परसेंटेज आप ले लीजिए, यहाँ पे 75 टू 100% हम ले रहे हैं, ठीक है। तो अभी मैं इसको प्ले करती हूँ, हो गया। ये जो इफेक्ट है ये रेडीमेड है, मतलब यहाँ पे आपको ग्रीन, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, यहाँ, यहाँ पे आपको एक ग्रीन इफेक्ट दिखता है, देखो ग्रीन डॉट। तो इतने फ्रेम्स के बाद यहाँ पे आपको ये जूम इफेक्ट लगा है। नहीं, हमको इतना नहीं चाहिए, हमको कुछ अलग से चाहिए, समझो बीच में कहीं पे चाहिए, तो तब हम क्या कर सकते हैं, मैन्युअली इसको जूम इफेक्ट लगा सकते हैं। तो आपको कितने फ्रेम्स के बाद चाहिए वहां पे पहले आप प्ले हेड मूव कर लीजिए। यहाँ पे हमने बीच में मूव कर दिया। तो अभी इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रॉपर्टीज में जाइए। तो प्रॉपर्टीज में हमको यहाँ पे कौन सा चाहिए, स्केल। तो ये स्केल है ना, इसके ऊपर डबल क्लिक कीजिए, यहाँ पे नंबर 2 दबा दीजिए। ओके, तो यहाँ पे भी स्केल बाय 2, आपको जितना चाहिए उतना इफेक्ट आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्केल एक्स के लिए हमने जहाँ पे 2 किया है, यहाँ पे राइट साइड में ये जो बॉक्स दिख रहा है ना, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। बेजियर में जाइए, तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, आपको जो भी ऑप्शन चाहिए वो यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ईज इन मैं अभी लगा रही हूँ यहाँ पे ईज इन, ओके, तो यहाँ पे भी राइट क्लिक कर लीजिए वाई स्केल के ऊपर, तो ये भी सेम आप लगा सकते हैं या फिर कोई और लगा सकते हैं। आप दूसरे दूसरे यहाँ पे अप्लाई करके आप देख सकते हैं कि क्या इफेक्ट पड़ता है। तो अभी इसको हम एक बार प्ले करके देखते हैं। देखिए ये हमने लगाया है, पहले तो ऐसे वर्टिकली ये हो रहा है स्केल एक्स में, फिर अभी स्केल वाई में वो जूम होगा। देखिए इस तरीके से। तो आप यहाँ पे अलग-अलग कॉम्बिनेशंस के भी जूम इफेक्ट्स लगा सकते हैं। देखो अभी ये इमेज स्टिल हो गया, तो यहाँ पे आपको ग्रीन लाइन दिख रहा है, तो स्टार्टिंग से लेके हमने जहाँ पे प्लेड रखा था वहां तक वो हमने जो भी इफेक्ट अप्लाई किया वहां पे अप्लाई हो गया। आप चाहिए तो दूसरा भी जूम यहाँ पे लगा सकते हैं, आप मतलब एक प्रोफेशनली video editing कर सकते हैं। तो जूम इफेक्ट के लिए हमको यहाँ पे स्केल एक्स और स्केल वाई यूज होता है, उसमें ध्यान दीजिएगा। तो अभी क्या करते हैं, हम एक video को जूम करके देखते हैं। ठीक है, ये video है, यहाँ पे video पहले इसको रन कर लेते हैं हम एक बार। हाँ, ये है video, ठीक है। तो अब इस video को हमको क्या चाहिए, यहाँ पे कहीं पे बीच में हमको जूम इफेक्ट चाहिए। तो अभी इसको भी हम क्या करेंगे, प्रॉपर्टीज स्केल एक्स में वन पॉइंट फाइव, आपको जितना चाहिए आप अलग-अलग नंबर्स यहाँ पे वेरिएशंस देखकर भी देख सकते हैं। टू मतलब ये डबल हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव भी आप रख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे देखो वन पॉइंट फाइव रखा तो ऐसे होता है। यहाँ पे बेजियर में जाके या फिर लीनियर भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे ईस इन दे रही हूँ मैं, ओके। तो इसको भी वन पॉइंट फाइव, तो दोनों स्केल सेम रहते हैं तो ज्यादा ऐसा इमेज खींचा हुआ नहीं दिखेगा आपको, जो इमेज है वही एनलार्ज होकर आएगा यहाँ पे। तो ये भी ईस इन रख सकते हैं या फिर ईस आउट रख सकते हैं। आप अलग-अलग यहाँ पे कॉम्बिनेशन अप्लाई करके यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। अभी देखो हम इसको रन करते हैं, ये देखो धीरे से, ऐसा तो नहीं था हमारा video स्टार्टिंग में, तो ये एनलार्ज भी हो रहा है साथ में। हमको ये एग्जैक्ट सेंटर में चाहिए, मतलब इसको ट्रांसफॉर्म करके आप नीचे ड्रैग भी करके रख सकते हैं। तो आप video को कैसे चाहिए वैसे आप यहाँ पे अलग-अलग एनिमेशंस खुद से हर किस जगह पे चाहिए वो भी दे सकते हैं। रेडीमेड जो है वो स्टार्टिंग ऑफ द क्लिप है, एंटायर क्लिप है, या फिर, अम, या एंड ऑफ द क्लिप है। अगर यहाँ पे आप कहीं पर भी अपना खुद का एनिमेशन लगा सकते हैं। होप आपको ये video पसंद आया होगा। अगर पसंद आएगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए।